हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल फूड्स फॉर you पे। आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज मैं आपके साथ व्रत में खाने वाली बहुत ही ईज़ी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए आपको पहले से प्रिपरेशन करके रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा। आप मुझे facebook और instagram पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
कच्चे आलू से बनाएँगे आज हम बहुत ही कुरकुरा और टेस्टी व्रत में खाई जाने वाली रेसिपी। बिना आलू उबाले मिनटों में बनके तैयार हो जाएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। और साथ ही में बनाएँगे साबूदाने का बहुत ही टेस्टी डेजर्ट। अगर आप साबूदाना भिगोना भूल गए हैं तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये डेजर्ट आपको बहुत सारी एनर्जी देगा। शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैंने ये दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं, अच्छे से इन्हें छील लूँगी और धो के मैं इसे कद्दूकस करूँगी। देखिए मैंने मोटे वाला कद्दूकस यूज़ किया है, आप चाहें तो बारीक वाला भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोनों आलू अच्छे से कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें ऐड करूँगी मैं आधा कप कुट्टू का आटा। कुट्टू के आटे की जगह आप इसमें सिंघाड़े का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच कटी हुई मिर्च और अदरक कद्दूकस किया हुआ और बहुत सारा हरा धनिया, जितना आपको पसंद है उतना जी भर के डालिए। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले, जीरा पाउडर और ये सौंफ और काली मिर्च का पाउडर है जिसे मैंने रोस्ट करके बनाया है। एक छोटा चम्मच सेंधा नमक, आप जो भी नमक खाते हैं वो यूज़ कीजिए। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जो भी मसाला आप नहीं खाते हैं वो मत ऐड कीजिएगा, स्किप कर दीजिएगा। इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि नमक डालते ही आलू पानी रिलीज़ कर देता है, तो इसलिए आप इसे मिक्स करते रहेंगे तो आप देखेंगे इसकी अच्छे से बाइंडिंग हो जाएगी, पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए इस तरीके का टाइट बैटर बनाना है। अब कढ़ाई में मैंने कर लिया है ऑयल गरम और इसमें छोटी-छोटी सी पकौड़ियाँ बना लूँगी। जो भी साइज़ आपको पसंद है आप उसे बना लीजिए और ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और बहुत ही कुरकुरी बन के तैयार होती हैं। है ना, बहुत आसान तरीका आलू की कुरकुरी पकौड़ियाँ बनाने का, ना आलू उबालने का झंझट और मिनटों में बन के तैयार हो जाएगी। ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लीजिए और देखिए ये कितनी कुरकुरी बन के तैयार हुई हैं। इसकी आवाज़ से ही आपको पता चल गया होगा कि ये कितनी कुरकुरी बनी है। आप इसे दही या फिर ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हैं। चलिए साबूदाने का डेजर्ट बनाना शुरू करते हैं जो देगा आपको व्रत में बहुत सारी एनर्जी। व्रत तो सभी करते हैं लेकिन कुछ ऐसा खाना बहुत ज़रूरी होता है जिससे आपको मिले इंस्टेंट एनर्जी। साबूदाना बहुत ही हेल्दी होता है, ये आपको वीकनेस नहीं फील होने देगा। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए मैंने ये आधा कप साबूदाना लिया है, ये मीडियम साइज़ का साबूदाना है, आप चाहें तो छोटे साइज़ का भी साबूदाना ले सकते हैं। अब एक पैन में लूँगी मैं दो कप पानी, इसमें ऐड करेंगे साबूदाना। इसे अच्छे से धो लीजिएगा।
अब इसे मिक्स कर दीजिए और एक बॉयल आने देंगे। जैसे ही बॉयल आ जाए तो इसे ढक दीजिए और पाँच से दस मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे कि ये नीचे चिपके नहीं। दस मिनट बाद ये थोड़ा सा स्टार्च रिलीज़ कर देगा। देखिए ये इस तरह का चिपचिपा हो गया है। अब इस टाइम ये आधा पक चुका है। इसमें ऐड करेंगे हम दूध। एक कप दूध इसमें मैंने ऐड किया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी ये आधा पका है, साबूदाना ट्रांजी होने तक हमें पकाना है। आधा कप चीनी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्लेवर के लिए मैं इसमें दो तीन इलायची क्रश करके डालूँगी। आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। ढक के इसे पका लीजिए। देखिए ये पक चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स जो भी आपको पसंद हो वो इसमें ऐड कर लीजिए। मैं इसमें बादाम और काजू ऐड कर रही हूँ। फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये थिक होता जाएगा। देखिए ठंडा होने के बाद ये थोड़ा थिक हो जाता है। अब ये पूरी तरह ठंडा नहीं हुआ है। मैं इसमें ऐड करूँगी आधा कप और दूध और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप इसे ठंडा ठंडा भी सर्व कर सकते हैं। फ्रिज में रख के इसे ठंडा कर लीजिए और ठंडी ठंडी ये साबूदाने की खीर बहुत ही टेस्टी लगती है। ये डेजर्ट देगा आपको इंस्टेंट एनर्जी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बाद में मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपने इस रेसिपी को कैसे बनाया। Thanks for watching my video. Bye guys.